नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे भाई दुबई से रिलेटेड। जी हाँ, दुबई में भी नकली नोट आने लग गए हैं, इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखें और आपको भी सावधानी बरतने की ज़रूरी है, क्योंकि लालच बुरी बला होती है। आपको कोई बोल दे आपको इतना पैसा दे दो, हम आपको इतना दे देंगे, आदमी लालच में आ ही जाता है। तो बात करूंगा साथियों, क्योंकि इसमें कंट्री का नाम दुबई सरकार, यू ए ई सरकार नहीं देती है, ये भी एक अच्छी बात है, वरना देश की बदनामी होती है। आप लोग वहाँ रहते हो, आपको भी नीचा देखना पड़ सकता है, क्योंकि अगर भारत का है तो आपका ही आदमी है, आपका ही भाई है, पाकिस्तान का है तो उनका बंदा है, तो एक तरह से शर्मिंदगी तो महसूस होती है। आप ये मान के चलिए कि आपका परिवार का कोई गांव में गलत काम कर देता है तो उसकी जिम्मेदारी लोग आपकी तरफ उंगली उठाते हैं। अगर आप दूसरे स्टेट में दूसरी राज्य देश में रह रहे हैं और वहाँ पे जैसे दुबई में रह रहे हैं, कोई बोलते इंडियन, तो इंडियन का नाम देखते लोग आपकी तरफ देखेंगे कि आपका आदमी है, समझ गए। वहाँ पे हिंदू मुस्लिम या फिर जातिवाद या राजस्थान पंजाब नहीं चलता है, समझ गए बात को। दो लोग आपस में बात कर रहे हैं, वो कर रहे हैं कि वो इंडियन था जिसने ये गलत काम किया, तो उसका नज़र आपकी तरफ रहेगी कि इनका आदमी था। तो ये चीज़ों का आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि कोई गलत आदमी आपके पास कोई गलत कर रहा है तो उसकी सूचना दे पुलिस को, क्योंकि बदनामी उसकी बाद में पहले आपकी होगी। तो हमेशा ध्यान रखें इस बात का। दो बंदे नकली यूरो, जी हाँ यूरो थे, नकली नोट कहाँ से लाए ये बात नहीं पता लगी। दुबई में एक आदमी ने अपने साथी को यूरो चेंज करवाने के लिए एक्सचेंज में भेज दिया कि आप इसको चेंज करा के लेके आओ, और उस बंदे ने एक हज़ार यूरो के बदले इकतालीस हज़ार दुबई दराम ले भी लिए। जी हाँ, एक्सचेंजर जो मैनेजर था उसने दे भी दिए। बाद में उनको पता लगा कि ये यूरो नकली थे। जी हाँ, तो पुलिस ने उन्होंने पुलिस को सूचना दी, पुलिस ने उनको पीछा करते हुए एक बंदे को पकड़ लिया। दूसरा बंदा कहीं अलग था, उसको लगा कि वो पकड़ा गया है, तो उसने क्या किया, जल्दबाजी में इंडिया छोड़ अपनी दुबई छोड़ के अपने देश आ गए। अब देश में एशिया लिखा है, पाकिस्तानी नेपाली नो आइडिया। अब क्या, अब पुलिस के हाथ में तो एक बंदा मिला, पूछताछ में पता लगा भी एक आदमी देश छोड़ के चला गया, तो पुलिस ने दिमाग लगा के उस बंदे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया जो एक वहाँ पुलिस ने पकड़ रखा था, उसको फिर बहला फुसला के उसको पूरी तैयारी के साथ में पंद्रह बीस दिन बाद में ये बोला कि हमारा मैटर जो वहाँ अपने देश भाग गया था उसका तो उसके साथ कांटेक्ट था, उसने ये बोला मैटर शूट आउट हो गया है, पुलिस ने मुझे छोड़ दिया है, केस क्लोज कर दिया गया है, जो भी था लेन देन होके मैटर क्लोज है, अब आप अपने देश से दुबई यू ए ई आ सकते हो। तो वो बंदा क्या किया कि भाई अपना दोस्त बुला रहा है, तो वो उसने सोचा कि चलो मैटर ख़त्म हो गया होगा, और जैसे ही वो बंदा एयरपोर्ट पे पहुंचा पुलिस ने अरेस्ट कर लिया। जी हाँ, तो आप समझ सकते हैं कि पुलिस ने किस तरह से जाल बिछा के उसको पकड़ा। पहले वाले को लालच दिया होगा कि भाई तेरे को छोड़ देंगे, उसको पकड़ा दे। जैसे एयरपोर्ट पे उसको बुलाएगा, पकड़ाया, तो दोनों को फिर जेल हो गई। अबू धाबी क्रिमिनल कोर्ट ने नकली मुद्राओं में दोषी पाए जाने पर उनको जेल में केस चलाया, केस चला के जेल में डाला गया। जो पुलिस का सपोर्ट किया, जो पुलिस की हेल्प की, उसको तीन साल की सजा हुई, और जो अपने देश भाग के आ गया फिर वापस आके पकड़ा गया उसको छह साल की सजा हुई है। जी हाँ साथियों, साथ में दो लाख दुबई दराम जुर्माना लगाया गया है। दो लाख दुबई दराम का आप समझ सकते हैं कितना पैसा बनेगा।
आप सोच लीजिए भाई, ये पैसा भी उनको चुकाना पड़ेगा और छः साल तीन साल की सज़ा काटनी पड़ेगी। उसके बाद में जैसे ही उनकी सज़ा पूरी होगी, black list life time Gulf countries में ब्लैक लिस्ट होगा और उसके देश से निर्वासन कर दिया जाएगा, उसके देश उसको वापस भेज दिया जाएगा। तो आप समझ सकते हैं गलत काम का क्या नतीजा होता है। हाँ, हो सकता है थोड़े टाइम के लिए खुश हो जाओ, हो सकता है एक बंदा एक हज़ार कमा रहा है, वो बंदा पाँच हज़ार कमा ले, इससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन वो एक कमा रहा है वो लाइफ टाइम कमाएगा। जो पाँच सात हज़ार लालच में आके गलत काम करके कमा रहा है वो पाँच सात महीने कमा पाएगा। जैसे पकड़ा गया हंड्रेड परसेंट सजा प्लस जुर्माना plus life time black list वगैरह वगैरह, बेइज्जती होना, ये तो सब लाजमी है। तो आप इन चीज़ों का भी भाई ध्यान रखें, कहीं फंस न जाएं, किसी को फंसा न लें। बस वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखें ताकि विदेश से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।